गति सौ शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन शुरू होने में समय शेष है पाँच सेकंड। Ready, start. महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे की अगुवाई वाली महाविकास अघाड़ी सरकार गिरने का मामला अभी शांत भी नहीं हुआ कि बीजेपी पर गोवा में कांग्रेस के विधायक तोड़ने को कोशिशों का आरोप लग गया। हालांकि वहां बीजेपी के प्रमोद सावंत ही मुख्यमंत्री हैं और चालीस विधायकों वाली विधानसभा में उनकी सरकार को पच्चीस विधायकों का समर्थन हासिल है, लेकिन बीजेपी के अपने विधायकों की संख्या वहां बीस ही है। दो महीने पहले ही बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव और प्रदेश प्रभारी सीटी रवि ने कहा था कि साल खत्म होते होते विधानसभा में बीजेपी विधायकों की संख्या बढ़कर तीस हो जाएगी। ठीक तीन साल पहले गोवा में ही कांग्रेस के दो तिहाई कुल पंद्रह में से दस विधायक पार्टी छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए थे। मगर इस बार खास बात यह रही कि पार्टी ने पिछली बार जैसा आलस्य नहीं दिखाया। खबर मिलते ही वह तुरंत हरकत में आई, संबंधित विधायकों से संपर्क किया और पार्टी का दावा है कि सात विधायक न केवल उसके संपर्क में हैं, बल्कि पूरी तरह से पार्टी के साथ हैं। अगर यह दावा सच है तो माना जा सकता है कि दल बदल की ताज़ा कोशिश नाकाम हो गई है, क्योंकि ग्यारह सदस्यीय कांग्रेस विधायक दल में दल बदल विरोधी कानून के तहत कार्रवाई का खतरा मोल लिए बगैर फूट डालने के लिए आठ विधायकों की ज़रूरत थी। अगर इतने विधायक चले जाते तो बाकी विधायक भी आसानी से उस समूह का हिस्सा बन सकते थे, लेकिन पार्टी की संपर्क सीमा से बाहर जा चुके विधायकों की संख्या अगर सिर्फ चार है तो पार्टी में फूट का कोई प्रत्यक्ष खतरा तत्काल नहीं है।
संभवतः यही वजह है कि पार्टी ने विधानसभा अध्यक्ष से जिन विधायकों को अयोग्य ठहराने की गुज़ारिश की है, उनकी संख्या दो ही है। आगे क्या होगा, इस बारे में दावे से कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन अब तक चूंकि कोई दल-बदल वास्तव में हुआ नहीं, इसलिए अभी सब कुछ कांग्रेस के आरोप की शक्ल में ही है। बीजेपी इन आरोपों को मनगढ़ंत बता रही है। हालांकि कांग्रेस को इन पर इतना यकीन है कि वह अपने दो नेताओं की अयोग्यता रद्द करवाने पर डटी हुई है। वैसे आरोप-प्रत्यारोप के इस सिलसिले से अलग हटकर देखा जाए तो इधर महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, कर्नाटक जैसे कई प्रदेशों में कांग्रेस या कांग्रेस गठबंधन सरकारें गिरी हैं। उसके बड़े नेता पार्टी छोड़कर जा रहे हैं। कांग्रेस को इस मुश्किल दौर से निकालने का रास्ता ढूंढना होगा। पार्टी को अपने नेताओं और कार्यकर्ताओं में भरोसा जगाना होगा कि वह देश भर में विपक्षी दलों के साथ मिलकर बीजेपी को चुनौती दे सकती है। अगर वह ऐसा नहीं कर पाई तो ऐसी मुश्किलें उस पर बार-बार आएंगी। टीवी पर श्रीलंका की तस्वीरें चल रही थीं। राष्ट्रपति आवास में धमाचौकड़ी मचाती, सड़कों पर उत्पात करती, प्रधानमंत्री का निजी आवास फूंकती भीड़ के विजुअल्स विस्मित कर रहे थे। इसी सबके बीच अचानक ट्विटर पर टिप्पणी पढ़ी किसी की, पुलिस की अनुमति लेकर ही प्रोटेस्ट करें श्रीलंका के लोग, प्लीज़। आश्चर्य, चिंता और सहानुभूति की भावनाओं के बीच भी उस टिप्पणी में छिपे तीखे व्यंग्य ने हंसने को मजबूर कर दिया। सोचा, अगर सचमुच ऐसा हो कि वहां मौजूदा माहौल में कोई भीड़ पुलिस थाने पहुंचे यह अनुरोध लेकर कि सर, हम फलां जगह प्रदर्शन करना चाहते हैं, इजाज़त दीजिए, तो क्या प्रतिक्रिया होगी थाना प्रभारी की?
मामला हंसी-मज़ाक का नहीं, पूरी गंभीरता से लोकतंत्र के इस सबसे बड़े सच को व्यवहार में प्रत्यक्ष घटित होते देखने का है कि पहले लोक है, फिर तंत्र। शासन का यह पूरा तंत्र अपने कामकाज के लिए अंतिम रूप से लोक के आगे ही जिम्मेदार है। इसी लोक के एक हिस्से का समर्थन लेकर जो सत्ता में पहुंचते हैं, पूरा तंत्र उनके इशारे पर नाचने लगता है। फिर लोग भी यह बात भूल जाते हैं कि इस नाचते हुए तंत्र और उसे नचाती हुई सत्ता, दोनों पर विवेक का अंकुश बनाए रखने का काम किसी और का नहीं, बल्कि उन्हीं का है। नतीजा यह कि सत्ता अगर कोई गलत फैसला करती है तो पुलिस उसे लोगों पर थोपती है और लोग खुद को लाचार महसूस करते हुए पाँच साल में एक बार वोट देने की औपचारिकता बख्शे जाने के एहसान तले दबे रहते हैं। श्रीलंका में यही हुआ। वहां चुनी हुई सरकार ने गलत फैसले किए, जिसकी कीमत आम लोगों को चुकानी पड़ी। सत्ता के शीर्ष पर बैठे लोगों के भ्रष्टाचार, कोरोना महामारी से पहले टैक्स में कटौती, महामारी के कारण टूरिज्म सेक्टर के बैठने और विदेशी मुद्रा बचाने के लिए अचानक केमिकल फर्टिलाइजर्स के इस्तेमाल पर रोक, इन गलत फैसलों के बीच शुरू हुई यूक्रेन युद्ध ने श्रीलंका को दिवालिया होने पर मजबूर कर दिया। लोग सड़क पर उतर आए और उनके विरोध की वजह से राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री को कुर्सी छोड़नी पड़ी। ट्विटर पर भले ही किसी ने पुलिस से अनुमति लेकर प्रदर्शन करने की बात लिखी हो, लेकिन पूरे श्रीलंका विवाद में वहां की पुलिस और आर्मी ने संवेदनशीलता दिखाई है और जनता के विरोध की वजह से वहां नई अंतरिम राष्ट्रीय सरकार के बनने की सूरत बनी है। इसके साथ यह सवाल भी है कि वक्त रहते श्रीलंका में सत्ता पर बैठे नेताओं को अवाम की दिक्कतों का एहसास क्यों नहीं हुआ और अगर उन्हें जनता की दिक्कतों का पता था तो समय रहते उसे दूर करने के लिए कदम क्यों नहीं उठाया गया।
अगर इस दायित्व का निर्वाह किया गया होता तो वहाँ की स्थिति अलग होती। जनता और सरकार के बीच संवाद कभी खत्म नहीं होना चाहिए। यह संवाद भी लोकतंत्र का एक बुनियादी आधार है। स्टॉप।